मध्य प्रदेश में मालवा को प्याज और लहसुन उत्पादन का हब माना जाता है। यहाँ के किसान गुणवत्ता युक्त फसलें पैदा कर देश और दुनिया में लोगों को खाने के लिए उपलब्ध कराते हैं। लेकिन वर्तमान स्थिति ये है कि आज लहसुन का उत्पादन लागत लगभग पंद्रह सौ रुपये प्रति क्विंटल आती है, जिसमें ज़मीन का किराया और स्वयं की मेहनत को नहीं जोड़ा जाता। उस लहसुन की कीमत आज मंडियों में 200 से 500 रुपये प्रति क्विंटल बिकने से किसान को दोहरे लाभ के बजाय चार गुना हानि दे रही है। देश में किसानों को धरती पुत्र कहा जाता है, लेकिन वर्तमान हालातों में वो धरती में धंसने की कगार पर है। यदि यही स्थिति रही तो किसान इन फसलों की खेती करना बंद कर सकते हैं। फिर लहसुन और प्याज के लिए भारत को दूसरे देशों पर निर्भर होना पड़ेगा और ये चीज़ें आयात करनी पड़ेंगी। इसी तरह प्याज की उत्पादन लागत करीब 800 से 900 रुपये प्रति क्विंटल आती है और आज वही प्याज 200 से 500 रुपये प्रति क्विंटल में बिक रहा है। इससे किसानों की दुर्दशा और उनके भविष्य का अंदाजा लगाया जा सकता है। वर्तमान समय में कृषि आदानों की कीमतों और खेतों में ट्रैक्टरों में रोज उपयोग में आने वाले डीजल के मूल्य में भी भारी वृद्धि देखने को मिल रही है। प्याज लहसुन का विक्रय मूल्य न्यूनतम स्तर पर चला गया है। ऐसे में किसान करे तो क्या करे? देखने में आ रहा है कि किसान मंडियों में चौराहे पर अपने लहसुन और प्याज के उत्पाद में आग लगा रहे हैं अथवा खुले मैदानों में फेंक रहे हैं और सरकार फिलहाल इस पर कोई प्रतिक्रिया व्यक्त करती दिखाई नहीं दे रही है। Bureau report, market times TV.